Maharashtra में टाडा दोषियों को पैरोल नहीं, बॉम्बे हाई कोर्ट की नागपुर बेंच का अहम फैसला। बॉम्बे हाई कोर्ट की नागपुर पीठ ने आतंकवादी और विघटनकारी गतिविधि अधिनियम के तहत दोषी ठहराए गए एक कैदी को पैरोल देने से इनकार कर दिया है। अदालत ने कहा कि Maharashtra में नियमों के तहत आतंकवाद से जुड़े अपराधों के दोषी पैरोल के हकदार नहीं हैं। न्यायमूर्ति एस बी शुक्रे और न्यायमूर्ति एम डब्ल्यू चंदवानी की खंडपीठ ने 2 दिसंबर 2022 को अमरावती केंद्रीय कारागार में आजीवन कारावास की सजा काट रहे दोषी हसन मेहंदी शेख की उस याचिका को खारिज कर दी, जिसमें उसने अपनी बीमार पत्नी को देखने के लिए नियमित पैरोल की मांग की थी। शेख को टाडा के कड़े प्रावधानों सहित विभिन्न अपराधों के लिए दोषी ठहराया गया था। जेल अधिकारियों ने इस आधार पर उसका आवेदन खारिज कर दिया था कि वह जेल नियमों के प्रावधानों के तहत पैरोल पाने के योग्य नहीं है। इसके बाद उसने उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया था। उच्च न्यायालय ने अपने आदेश में कहा कि नियमों में एक विशिष्ट प्रावधान है जो टाडा के तहत एक दोषी को नियमित पैरोल का लाभ पाने के लिए अयोग्य ठहराता है। अदालत ने कहा कि यह स्पष्ट है कि उन कैदियों की नियमित पैरोल पर रिहा किए जाने पर पाबंदी है जो आतंकवादी अपराधों के तहत दोषी ठहराए गए हैं। टाडा आतंकवाद से जुड़े अपराधों के बारे में है। अदालत ने कहा कि याचिकाकर्ता को टाडा के तहत दोषी ठहराया गया है और इसीलिए वह नियमित पैरोल पाने का हकदार नहीं होगा। शेख ने अपनी याचिका में उच्चतम न्यायालय के 2017 के एक फैसले के आधार पर बनाया था, जिसमें कहा गया था कि अगर एक अपराधी को टाडा प्रावधानों के तहत दोषी पाया जाता है तो भी वह नियमित पैरोल मांगने का हकदार होगा। उच्च न्यायालय ने हालांकि इस दलील को स्वीकार करने से इनकार कर दिया है और कहा है कि संबंधित मामले में कैदी राजस्थान से था और इसीलिए वह Maharashtra में कैदियों के लिए तय नियमों द्वारा शासित नहीं है।